जन्पत फिरोजाबार और आगरा जिला में दो अलग-अलग हाथ से लखनों एक्सप्रेस वेग के माइल स्टोन 45 पर उस समय चीख पुकार मज़ गई जब लखनों की तरफ से आ रही तेजगती की रफ्तार से बस कैंटर में चाटक राई जिससे बस में एक दर्जन से अधिक लोग कमभी रूप से खायल हो गए और एक की मौत हो गई अब बस पूरी तरह से शती ग्रस्त हो गई वहीं दूसरी घटना माइल स्टोन 25 की है जहां पर तेजगती की रफ्तार से आ रही कार आनियंत्रित होकर के डिवाइडर में चाटक राई जिससे तीन लोग कमभी रूप से खायल हो गए है मौके पर पौन्शी पूलिस ने यूपीडा एम्बूलेंस वारा खायलों को उपचार के लिए भेजा अस्पताल मिली जानकारी के मुताविक पताय जा रहा है कि बस चालक को अचालक छपकी लगने से कैंटर में जा टकराई बस जिससे बस में सवार एक दरजन से अधिक लोग गंभी रूप से खायल हो गए और एक की मौत हो गई बस लगनों से आगरा जा रही थी अचानक रास्ते में भीशर सडक हाथसा हो गया भीशर सडक हाथसे में बस पूरी तरह सी छती ग्रस्त हो गई मौके पर पहुंची अलग-अलग जगा पर हुए भीशर सडक हाथसे में फोलिस ने अबुलेंस द्वारा खायलों को उपचार के लिए हस्पतार भेजा जहां पर उनका इलाज चल रहा है